हाई एवरिवन बेलकम बैक टू माई चाइनल आज हम बात करेंगे इस वीडियो में भी एल सी सी पार्टी ग्लो फेसियल के बारे में ये शिक्स एस्टेप फेसियल किट है और प्राइज भी बहुत अफेटेवल है इसका प्राइज तीन सो रुपीज है लेकिन मोस्ट अफ द लिखा हुआ है और मुझे ये ट्यू पैकेजिंग बहुत ही अच्छा लगा क्यूंकि एक फेसियल किट दो बार चल जाएगा और ट्यू पैकेजिंग स्टोर करने के लिए हाइचिंग रहता है तो सबसे फहला स्टेप है कॉमपर्ट क्रिंजर कम टोनर इस फेसोस का ट्रैक आसोर विल्कुल मिल्क जैसा है मायल्ड है फोम क्रिएट नहीं करता है लेकिन इसकीन को नाइशली क्लीन कर देता है और फ्रेगनेंस भी बहुत तीरिफे डेशिंग है यह फोर्ड मोनीमाइजिंग फेसोस है हमारे स्कीन को फेशियल के लिए प्रिपेर करता है नेक्स्ट है इंडियन बर्वेरी फेस क्रब यह एक क्रीमी स्क्रब है इसमें पपाया शिट्ष और डेट्स एक्स्ट्रेट है सर्कुलर मोसन में जैंटली अपने फेस को स्क्रब करना होगा इसके स्क्रबिंग पार्टिकल्स मीडियम साइज के है नाइशली एक्स्प्लियेट करता है और स्कीन को ड्राय आउट नहीं करता माल्ड फ्रे ये एक लाइट वेट जेल है इसमें मलवेरी और शैपलोन एक स्कीन को शॉप्ट सरपल और राइट नेट करने में मदद करता है आपको इसे अपने फेस पे मसाज करना होगा जब तक की पूरी तरह से स्कीन में एब्जोर्ब ना हो जाए मैं अपने फेस पे जैंटली मसाज करती हूं हलके हाथों से ज्यादा प्रेसर नहीं डालना चाहिए और अपने फिंगर टिप्स का ही यूज कीजिए हथीलियों से मसाज मत कीजिएगा एनिवेज ये मोस्टराइजिंग जैल है और इस कीट के शारे प्रोडेक्ट के फ्रेग्नेंश बहुत ही अच्छे ह है इस निकदा फेस क्रीम और ये इस टेप फेशियल के में इस टेप होते हैं क्यूंकि मसाज करने से स्कीन में ब्लड फ्लो इंप्रूव करता है और स्कीन में ग्लो भी आता है तक अपने फेस को नाइशली मसाज करना होगा इसमें मलवेरी एंड लेमन पिल एक्ष्ट्रेस है जो पिगमेंटेशन कम करने में हैल्प करते हैं मोस्राइजिंग की क्रीम है और इसका ट्रैक्शर ठीक है तो बीच बीच में जो रत हो तो आप पानी या रोज वाटर स्प् पर ही रहे और हमें मसाज करने से आशानी हो मैंने पहले हाथों से 18 मिनट तक मसाज किया है उसके बाद फेसियल मसाजर से 2-3 मिनट तक मसाज किया है इसे मैंने मोजोन शिखरीदा था 300 रुपेज में ठीक ठाक रोडेक्ट है और लाश्टली इस क्रीम को वाइब आफ कर ले नाइट्स के बेनीफिट्स है क्रीमी एंड शॉक टैक्स्चर है इसका क्लेवेश्ट मास्क है और्श को डीपली क्लींजिंग कर देता है ड्राइ होने में 10-15 मिनट लगता है उसके बाद धो लीजिए इस पैक को धोने के बाद चेहडा थोड़ा सा फ्रेश दिखता है एक् चेहले पे फिल्म जैसा फिल होती है इसलिए कम अपलाई करना होगा और पार्टी लाइक ग्लो इसके वज़ा से ही आता है और कुछ नहीं इस जेल के अलावा बाकी जो किट है वो अच्छा है क्लीनप के लिए रिकर्डली पार्लर जाने की जुरत नहीं है घर पे ही फेशिल क्लीनप हो जाएगा और अफेटेवल तो है ही और इसकीन टाइप्स के लिए सुटेवल भी है ओके तो दोस्तों आज के लिए वस इतना ही अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले मिलती हूं एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए वस इतना ही धन्यवाद